नमस्कार विद्यार्थियों, राजकीय महाविद्यालय राजगढ़ चूरू द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। पिछली कक्षा में हमने कवि सेनापति जी के श्लेष वर्णन का अध्ययन किया। आज हम कवि सेनापति जी के श्रृंगार वर्णन का अध्ययन करने जा रहे हैं। श्रृंगार वर्णन में कवि ने नायिका के सुंदर नेत्रों के समक्ष नेत्रों के उपमानों को तुच्छ बताया है। नायिका की सुंदरता का वर्णन करते हुए कवि सेनापति कह रहे हैं, अंजन सुरंग जीते खंजन, कुरंग मीन नेक न कमल, उपमान को नेरात है, नीके अनियारे अति चपल डैरे प्यारे, जो जो मैं निहारे त्यों त्यों खरो लल जात है। कवि, देखिए पहले मैं कुछ आपको, कुछ शब्दों के अर्थ आपको बता देता हूँ, ताकि आपको इस पद्यांश का सरलार्थ करने में किसी प्रकार की कोई कठिनाई का सामना न करना पड़े। अंजन सुरंग जीते खंजन कुरंग मीन। देखिए कुरंग मतलब होता है हिरण, मीन का मतलब होता है मछली। नेक न कमल उपमा को नियरात है, नियरात मतलब पास में आना। नीके अनियारे, नीके मतलब अच्छे, अनियारे, अनियारे का शाब्दिक अर्थ है पैने। अति चपल डरारे प्यारे, जो जो मैं निहारे त्यों त्यों खरो लल जात है। यहीं तक का अध्ययन अध्ययन हम करते हैं। पहले कवि वर्णन करते हुए कहते हैं कि नायिका के नेत्र अंजन से अधिक चमक चमकदार और सुंदर प्रतीत हो रहे हैं। अंजन सुरंग जीते, यानी नायिका के नेत्र अंजन से अधिक चमकदार और सुंदर प्रतीत हो रहे हैं। उन्होंने अपनी सुंदरता से नेत्रों के उपमान कहे जाने वाले खंजन, हरिण और मछली को भी मात दे दी है। नेक न कमल उपमा को निरात है। कमल तो उनके नेत्रों की उपमा के लायक ही नहीं है। नीके अनियारे अति चपल डरारे प्यारे, और नायिका के नेत्र अच्छे लगने वाले हैं। अनियारे यानी पैने हैं, तिरछे हैं, नुकीले हैं।
अति चपल और चंचल हैं, डरारे सुंदर हैं और प्यारे लगने वाले हैं। जो जो मैं निहारे, कवि कहते हैं कि मैं उस नायिका के नेत्रों को जो जो देखता हूँ त्यों त्यों खरे लल जात है, त्यों त्यों उन्हें और देखने के लिए लालायित हो उठता हूँ। सेनापति सुधरा के, सेनापति सुधा के कटाछनी बरसी जयावे, जिनको निरखी हिये हरसी सिरात है। सुधा, सुधा का शाब्दिक अर्थ है अमृत। निरखी, निरखी का शाब्दिक अर्थ है देखकर। सिरात, सिरात मतलब शीतल होता है। कान लो विशाल काम भूप के रसाल बाल, तेरे द्रग देखे मेरो मन न आघात है। लो, लो का मतलब है तक। दृग नेत्र, रसाल आम स्वादिष्ट रसीला सुंदर। और कवि कह रहे हैं आगे, वे अपने, वे नेत्र अपने कटाक्ष से, अपने कटाक्षों से अमृत की वर्षा सी करते हुए प्रतीत होते हैं। सेनापति सुधा से कटाछनी बरसी जयावे, कि वे नेत्र अपने कटाक्षों से अमृत की वर्षा सी करते हुए प्रतीत होते हैं। जिनको निरखी हियो हर्षी सिरात है, उन्हें देखकर हृदय हर्षित होता है और शीतल हो जाता है। जिनको निरखी यानी उन नेत्रों को देखकर हियो हृदय हर्षी हर्षित होता है, प्रसन्न होता है, सिरात है और हृदय को एक शीतलता मिल जाती है। कान लो विशाल काम भूप के रसाल बाल, तेरे द्रग देखे मेरो मन न आघात है। नायिका के नेत्र कानों तक लंबे और विशाल हैं। कान लो विशाल, कानों तक वो विशाल हैं, लंबे हैं। काम भूप के रसाल, और वे कामदेव रूपी राजा के सुंदर बालक जैसे हैं। काम रूप के रसाल बाल, कामदेव रूपी राजा के सुंदर बालक जैसे हैं। तेरे द्रग देखे मेरो मन न आघात है, उन्हें देखकर मेरा मन ही नहीं भरता और उन्हें और देखने की इच्छा बनी रहती है। इस तरह से कवि ने नेत्रों के उपमानों को तुच्छ दिखाने और नेत्रों को अधिक सुंदर बतलाने में अपनी कल्पना का सुंदर प्रयोग किया है। श्रृंगार रस है और माधुर्य गुण इस पद्यांश में हमें देखने को मिला है। साथ ही रूपक और अनुप्रास अलंकार की छटा भी हमें इस पद्यांश में देखने को मिलती है। अगला पद हम देखते हैं।
हिय हरि लेत है निकाई के निकेत, हँसी देत है सहेत निरखत करी सेन है। कवि कह रहे हैं, नायिका के नेत्रों का ही वर्णन कर रहे हैं। हिय हरि लेत है निकाई के निकेत, कि नायिका के नेत्रों की सुंदरता का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि उसके नेत्र हृदय का हरण कर लेते हैं, हृदय को चुरा लेते हैं। वे सुंदरता के निकाई, निकाई का मतलब क्या होता है? सुंदर, निकेत भंडार, और उसके नेत्र सुंदरता के भंडार हैं। हँसी देत हैं सहेत, तथा प्रेम से युक्त होने से हँसते हैं और प्रेम संकेत कर देखते हैं या तिरछी चितवन से देखते हैं। निरखी करी सेन है, यानी वो नेत्र प्रेम संकेत कर देते हैं या तिरछी चितवन से देखते हैं। कवि सेनापति कहते हैं, सेनापति हरिणी के दृगंते अति नीके राजे। सेनापति कवि कहते हैं उसकी नायिका के नेत्र हिरणियों के नेत्र से भी अधिक सुंदर हैं। दर्द है हरत करत चित चैन है, और उसके जो नेत्र हैं हिरणियों से भी अधिक सुंदर हैं, वे मेरे हृदय की प्रेम वेदना को हर लेते हैं। दर्द है हरत, यानी हृदय की, हृदय का जो दर्द है उसे हर लेते हैं, दूर कर देते हैं। करत चित्त चैन है, और मेरे मन को शांति प्रदान करते हैं। चाहत न अंजन रसिक जन रंजन है, उसके स्वाभाविक सौंदर्य के कारण उनकी, उसके नेत्रों को अंजन की जरूरत नहीं रहती है। रसिक जन रंजन, और वे रसिक लोगों को प्रसन्न करने वाले हैं। खंजन सरस रस राग रीति एन है, और नायिका के नेत्र खंजन से अधिक सरस रस राग की रीतियों के घर हैं। दीर्घ डरारे अनियारे नेक रतनारे, कंज से निहारे कजरारे तेरे नैन हैं। कि वो आँखें कैसी हैं? दीर्घ यानी वे बड़े बड़े डुलकने वाले, डरारे डुलकने वाले, अनियारे तिरछे तीक्ष्ण, नेक रतनारे थोड़ी सी लालिमा से युक्त या मंडित हैं। कंज से निहारे कजरारे तेरे नैन हैं। हे सुंदरी, तेरे कजरारे नेत्रों को मैं सदा प्रफुल्लित कमलों के समान देखता रहता हूँ। कंज से निहारे, कंज मतलब कमल से, तेरे कजरारे नैनों को या कजरारे नेत्रों को मैं सदा प्रफुल्लित कमलों के समान देखता रहता हूँ। देखिए, हिंदी साहित्य में एक परंपरा रही है बिसलदेव रासो से, नक्शिक परंपरा, नायिका के नक्शिक वर्णन वर्णन। इसी नक्शिक वर्णन की परंपरा में यहाँ कवि सेनापति ने नायिका के नेत्रों की सुंदरता का वर्णन किया है और श्रृंगार रस है इस पद्यांश में। कवित छंद की छटा हमें देखने को मिल रही है। अनुप्रास और उपमा अलंकारों का प्रयोग भी इस पद्यांश में हुआ है। अगली कक्षा में हम अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।